नमस्कार, News Point में आपका स्वागत है। मैं हूं राजीव और हमारे साथ जुड़े हुए हैं वरिष्ठ पत्रकार और हमारे ऑनलाइन DESHBANDHU के संपादक अमलेंदु उपाध्याय। अमलेंदु जी, आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद।
तो अमलेंदु जी, पीएम नरेंद्र मोदी सरप्राइज की राजनीति खूब करते हैं, ये हम सब जानते हैं। वो कब क्या कर जाएंगे इसका अनुमान उनके विरोधी क्या उनके साथी भी नहीं लगा पाते हैं। और इस चौंकाने वाली राजनीति का एक नमूना आज तब देखने को मिला जब खबर आई कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीडीएस बिपिन रावत और सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे के साथ Leh पहुंचे हैं। चीन से बढ़े तनाव के बीच इस तरह मोदी जी का जवानों के बीच Leh पहुंच जाना सबको हैरान कर गया। आपको बता दें कि मई महीने की शुरुआत से चीन और भारत के बीच तनाव बढ़ रहा था। ये तनाव तब और गहरा गया जब 15 जून को झड़प हुई दोनों सेनाओं के बीच और हमने देखा कि 20 भारतीय जवानों की उस झड़प में जान चली गई। इसके बाद देश में चीन के विरोध की लहर दौड़ गई। विपक्ष लगातार सरकार से सवाल कर रहा है कि चीन के साथ संबंधों की असलियत क्या है, ये बताए। क्या उसने एलएसी यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर हमारी ज़मीन हथियाई है? क्या उसके सैनिक हमारी सीमा के भीतर घुस आए हैं? इन सवालों का तो कोई सटीक जवाब अभी तक सरकार ने नहीं दिया है। अलबत्ता मोदी जी ने दावा जरूर किया है कि हमारी ज़मीन किसी ने नहीं ली है। विपक्ष के तल्ख तेवरों और सरकार की चुप्पी के बीच भारत और चीन के सैन्य स्तर की वार्ताएं तनाव कम करने के लिए होती रहीं, लेकिन उस, उस वार्ता जो हुई है, ये जो वार्ताएं हुई हैं, उसका कोई नतीजा अभी तक सामने निकलकर नहीं आया है। बल्कि चीन के जवानों की आवाजाही बढ़ने पर भारत ने भी अपनी सैन्य तैयारियां मजबूत कर ली हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि सेना जो है वो मजबूती के साथ वहां लद्दाख में डेरा जमाने के लिए तैयार है और जमा भी रहा, रही है सेना। दूसरी तरफ रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जो हैं वो आज लद्दाख दौरे पर जाने वाले थे, लेकिन न जाने किन वजहों से उनका दौरा आज रद्द हो गया। उसके बाद खबर आई थी कि सीडीएस बिपिन रावत Leh पहुंच रहे हैं और वहां पहुंचकर सीडीएस बिपिन रावत जो हैं वो हालात के मद्देनजर तीनों सेनाओं की तैयारी का जायजा लेंगे, लेकिन उनके साथ मोदी जी भी जाएंगे, ये भनक किसी को नहीं थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लद्दाख आने का पता तभी चला अमलेंदु जी जब वो Leh में विमान से उतरे। Leh में उन्होंने भारतीय जवान, भारतीय सेना की तैयारियों का जायजा लिया और जवानों के बीच जोशीला भाषण भी दिया। तो अमलेंदु जी, क्या कहेंगे मोदी जी के इस राजनीतिक अंदाज पर? क्या उनका यूं अचानक Leh पहुंचना किसी आगामी गंभीर कदम का संकेत है, या वे केवल सैनिकों की हौसला अफजाई के लिए वहां पहुंचे, या अपने इस दौरे से वे विरोधियों का मुंह बंद करना चाहते हैं? क्या कहेंगे आप?
देखिए, एक तो सबसे पहले हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बधाई देंगे कि वो अनलॉक टू में जो है वो घर से बाहर निकले। पूरे लॉकडाउन में उन्होंने स्टे होम स्टे सेफ का उन्होंने कड़ाई के साथ बहुत पालन किया। और मतलब बहुत गंभीरता के साथ उन्होंने जो है उसका पालन किया। और दो महीने से ज़्यादा का समय हो गया, बल्कि तीन महीने से ज़्यादा का समय हो गया हमारे प्रधानमंत्री जो है कोविड नाइन्टीन से जिससे लड़ने के लिए लॉकडाउन लागू किया गया था तो उन अस्पतालों की देख देख करने के लिए या उसका दौरा करने के लिए समय नहीं निकाल पाए। और अब वो जो है वो Leh पहुँचे और अचानक पहुँचे। तो प्रधानमंत्री जी जो है वो बधाई के पात्र हैं कि वो घर से कम से कम बाहर तो निकले तो इसलिए उनको बधाई बनती है। अब दूसरा सवाल ये है कि प्रधानमंत्री जी की ये चौंकाने की राजनीति क्या है और आगे इसके चल के क्या परिणाम होंगे, अगर इस पर बात की जाए तो इसके आगे चल के उसी तरीके से परिणाम होंगे जैसे शी जिनपिंग को झूला झुलाने के हुए, नमस्ते ट्रंप करवाने के हुए, तो इसी तरीके के परिणाम जो आगे चल करके इस सब शोशेबाजी के होंगे। असल में जिन सवालों के जवाब देने चाहिए और जिन पे प्रधानमंत्री को एक प्रधानमंत्री की हैसियत से बात करना चाहिए गंभीरता के साथ, वो प्रधानमंत्री कहीं भी करते हुए दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। जब देश ये जानना चाहता है और देश के अंदर जो है ये आवाज़ें उठ रही हैं कि चीन ने हमारी किसी भूमि पर कब्जा किया है कि नहीं किया है, इसका प्रधानमंत्री इसको जवाब दें। तो प्रधानमंत्री ने चीन का तो नाम नहीं लिया, लेकिन जब सर्वदलीय बैठक थी, जो तथाकथित सर्वदलीय बैठक थी जिसमें कुछ दलों को बुलाया गया था, उसमें प्रधानमंत्री ने जो ये जरूर कहा कि ना हमारी सीमा में कोई घुसा, ना किसी ने कब्जा किया, लेकिन चीन का नाम उस समय भी प्रधानमंत्री ने अपने मुंह से नहीं लिया। और तमाम बयानबाजियां होती जा रही हैं, उसके बीच भी आज भी जो है प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री की जो मंत्रिमंडल के लोग हैं उनके मुंह से जो है चीन शब्द जो है वो नहीं निकल रहा है। तो इसके आगे चल के क्या परिणाम होंगे इसी से आप समझ सकते हैं। दूसरी बात यह कि जो आज सी डी एस हैं जनरल बिपिन रावत जी, आपको याद होगा कि जब वो आ, सेना प्रमुख हुआ करते थे, और अगर मेरी याददाश्त मेरा साथ सही दे रही है तो ये वही सी जी जनरल रावत जी हैं जिन्होंने कहा था कि भारत जो है वो चीन और पाकिस्तान दोनों से एक साथ एक मोर्चे पर लड़ सकता है। अगर मेरी याददाश्त सही साथ दे रही है तो ये जनरल बिपिन रावत का यही बयान था। तो अब ये देश जानना चाहता है कि जो सैन्य प्रमुख की हैसियत से जनरल बिपिन रावत कह रहे थे, आज जब वो सी डी एस हैं और बड़े ओहदे पर पहुंच गए हैं, प्रधानमंत्री के बहुत विश्वास पात्र हैं, तो आज उनके उस वक्तव्य की क्या स्थिति है? क्या देश जो है, भारत जो है वो चीन से लड़ने की स्थिति में है कि नहीं है? देश को बताएं, और अगर है तो साफ बताएं, तो फिर जो है चीन ने जो हमारे सैनिकों की जो हत्या की तो उसके खिलाफ कुछ एक्शन लिया जाए, और अगर नहीं है तो उस तरीके से देश को बताया जाए कि हम जो है लड़ने की स्थिति में नहीं है। तो ये सरकार जो है मतलब विदेश नीति के मसले पे इस तरीके से जो है, जिस तरीके से अंदरूनी राजनीति में जो है ये गैर जिम्मेदाराना कदम उठाती है, उसी तरीके से विदेश नीति को लेकर के और कूटनीति को लेकर के भी जो है और सुरक्षा के मसलों को लेकर के भी बहुत गैर जिम्मेदाराना कदम उठाती है।
तो मुझे नहीं लगता कि प्रधानमंत्री की ये, ये इस समय जो यात्रा है वो असल में जो प्रधानमंत्री के ही लोग जिसमें ज़्यादा अंधराष्ट्रवाद में जो ज़्यादा कूद रहे हैं इस समय और चीन को सबक सिखाओ, चीन को सबक सिखाओ का जो नारा लगा रहे हैं, तो ये उनको एक तुष्ट करने की, मतलब एक उनकी, उनके तुष्टिकरण की एक रणनीति हो सकती है कि देखो प्रधानमंत्री जो है वो Leh पहुंच गए सैनिकों के बीच। अब मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था, लोग जो है तरह तरह की बातें कर रहे हैं। तो एक बड़ा मजेदार कमेंट मैंने पढ़ा, उसमें लिखा कि प्रधानमंत्री Leh जहाँ हेलीकॉप्टर से गए हैं वहाँ हमारे दिल्ली के लौंडे जो हैं वो बुलेट से चले जाते हैं। तो इस तरीके की जो सोशल मीडिया पे जो चीज़ें चल रही हैं, प्रधानमंत्री सोशल मीडिया खूब देखते हैं और वो बताते भी हैं अपने मन की बात में और तमाम भाषणों में कई बार जो है कि सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है, बहुत सी चीज़ों की जानकारी प्रधानमंत्री स्वयं देश को देते हैं। तो मुझे लगता है प्रधानमंत्री जो इस तरीके की जो चीज़ें चल रही हैं सोशल मीडिया पे उसको देख ही रहे होंगे। तो मुझे नहीं लगता कि मतलब प्रधानमंत्री की इस Leh की यात्रा का कोई जो है वो गंभीर कोई संदेश है। इतना संदेश तो हो सकता है कि जो हमारे सैनिक जो घायल हुए उनसे प्रधानमंत्री मिलने पहुंचे और उनका हौसला अफजाई किया, तो ये एक अच्छी चीज़ है, इसमें कोई बुराई बुरी की बात नहीं है। प्रधानमंत्री का ये दायित्व बनता भी है कि वो उन सैनिकों से जाके मिलते, तो उन्होंने अपने इस कर्तव्य का, राजधर्म का इस समय जो है वो पालन किया, ये अच्छी बात है। लेकिन जहाँ तक चीन के साथ संबंधों को लेने लेकर के बात है और आगे की तैयारी की बात है, तो मुझे ये नहीं लगता है कि मतलब प्रधानमंत्री जो है वो इस मसले पे जरा भी गंभीर है चीन के मसले को लेकर के, क्योंकि अभी तक जिस तरीके की भी उनकी बातें आई हैं, जिस तरीके की भी उनके मतलब वक्तव्य सामने आए हैं, वो कहीं से भी चीन को लेकर के और चीन से सीमा विवाद को लेकर के या चीन भारत चीन संबंधों को लेकर के जो एक गंभीरता होनी चाहिए और एक स्पष्ट जो संदेश होना चाहिए वो दिखाई नहीं पड़ा है।
जी, वो दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन मोदी जी ने जो भाषण दिया है अमलेंदु जी, उसमें एक तरफ उन्होंने सैनिकों की वीरता, उनके शौर्य की काव्यात्मक तरीके से तारीफ की है, बड़ा ही काव्यात्मक काव्यात्मक तरीके से कवि के रूप में उन्होंने उसकी उनकी तारीफ की। लेकिन वहीं बिना नाम लिए, जिस जिस बारे में आप बात कर भी रहे हैं कि बिना नाम लिए चीन को उन्होंने चेतावनी दी है। उन्होंने चीन को के लिए कहा है कि विस्तारवाद का युग समाप्त हो चुका है और अब विकासवाद का दौर है। अगर किसी पर विस्तारवाद की जिद सवार हो तो हमेशा वो विश्व शांति के लिए खतरा होता है। अमलेंदु जी, मोदी जी की इस बात से सहमत हुआ जा सकता है कि विस्तारवाद विश्व शांति के लिए खतरा है और साथ ही सबको विकास के बारे में सोचना चाहिए, जो उन्होंने कहा है। लेकिन सवाल ये भी उठता है कि मोदी जी साफ-साफ चीन का नाम क्यों नहीं ले पाए, क्योंकि ये किसी से छिपा नहीं है कि चीन एलएसी के इस पार यानी हमारी तरफ अपना कब्जा जमाने की कोशिश में है और हालिया तनाव उसकी इसी हरकत के कारण उपजा है। चीन को सबक सिखाने के लिए जब सरकार चाइनीज ऐप्स पर, पर के ऊपर जो उनसठ ऐप्स है उसके ऊपर प्रतिबंध लगा सकती है, तो मोदी जी खुलकर चीन को दो टूक जवाब क्यों नहीं दे सकते हैं? वैसे चीन की इस दौरे के बाद प्रतिक्रिया आई है। आ, आ, चीन का कहना है कि दोनों देशों के बीच स्थिति जो है वो नाजुक चल रही है, ऐसे में दोनों देशों को ऐसे कदमों से बचना चाहिए जिससे कि बात और बिगड़े। क्या बात अमलेंदु जी, क्या बात वाकई बिगड़ने का अंदेशा है?
देखिए, बात बिगड़ने का अंदेशा तो हो भी सकता है और नहीं भी है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। जहाँ तक प्रधानमंत्री ने ये कहा है कि विस्तारवाद जो है वो खतरा है विश्व शांति के लिए, विश्व शांति के लिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि विस्तारवाद जो है वो विश्व शांति के लिए खतरा है।
विश्व शांति के लिए।
लेकिन अगर आप अंतर्राष्ट्रीय पटल पर जाकर के देखेंगे तो आज इसी तरीके के आरोप जो है भारत के ऊपर भी लग रहे हैं। मतलब नेपाल भी इस तरीके के आरोप लगा रहा है, भूटान भी लगा रहा है, श्रीलंका भी लगा रहा है। मतलब हमारे पड़ोसी देश जो है वो जब से मोदी जी आए हैं उसके बाद से ये आरोप जो है वो भारत के ऊपर भी जो है वो मतलब पहले भी लगते रहे हैं, ऐसा नहीं है पहले नहीं लगे हो कि भारत जो है विस्तारवाद कर रहा है, तो ये हम पे भी आरोप लगते रहे हैं। तो ये अंतर्राष्ट्रीय जो मसले हैं इसमें कौन विस्तारवादी है और कौन नहीं है, इस पे तो एक, एक लंबी बहस हो सकती है। और अगर हम राष्ट्रवादी दृष्टिकोण से सोचें तो हम कहेंगे कि चीन जो है वो विस्तारवादी है और चीन जो है विस्तार कर रहा है और कर भी रहा है, इसमें कोई शक भी नहीं है। मतलब चीन जो है वो कर भी रहा है, उससे भारत की भूमि पे कब्जा नहीं कर रहा है, बल्कि उसने नेपाल की भूमि पे कब्जा किया है, जबकि नेपाल से उसके बड़े अच्छे संबंध हैं। मतलब इधर हाल के वर्षों में भारत से नेपाल के संबंध खराब हुए हैं और चीन से नेपाल के संबंध अच्छे हुए, उसके बावजूद उसने जो है वो चीन नेपाल की भूमि पर भी कब्जा किया है। तो ये मतलब उससे लगे हुए जितने भी देश हैं, मतलब सबकी शिकायत है कि नेपाल, चीन जो है वो विस्तारवादी नीति अपनाता है और धीरे धीरे इसी तरीके से वो कब्जा करता है। लेकिन और देश जो है वो उसकी जिस तरीके से प्रतिक्रिया देते हैं, भारत जो उस तरह की प्रतिक्रिया चीन को मुझे लगता है कि नहीं दे रहा है। जिस तरीके से उनसठ ऐप पे पाबंदी लगाने की घोषणा की गई, तो वो, वो तो सिर्फ एक, मुझे लगता है कि सिर्फ एक ध्यान बटाने की कोशिश जो थी, और वो अंदरूनी राजनीति जो चल रही है चीन को लेकर के, उसे तुष्ट करने की एक प्रक्रिया थी और उससे ज्यादा उसका कुछ लेना देना नहीं था। इसीलिए प्रधानमंत्री जो बाबा चीन का नाम लेने से बच रहे हैं। मैं यहाँ एक दूसरी तरफ ध्यान आकृष्ट करना चाहूंगा। देखिए, जब से ये कोरोना वायरस का अटैक हुआ और जो चीन और अमेरिका के बीच जो एक ट्रेड वार लंबे समय से चल रहा था, वो ट्रेड वार जो था वो एकदम से उसके बाद सतह पर उभर करके सामने आया और अमेरिका और चीन के बीच जो है वो व्यापारों को, संबंधों को लेकर के तनाव जो था वो काफी ज्यादा बढ़ा। चीन ने कुछ अमेरिका ने कुछ प्रतिबंध लगाए, कुछ चीन ने लगाए, इन सब की हुआ। अब हमारा जो पड़ोसी देश नेपाल है, वहां एक विवादित बिल पास होने जा रहा है न्यूक्लियर डील का, और उसके अनुसार जो है वहां अमेरिकी जो बेस जो है वो बन सकता है और लगभग दस हजार सैनिक जो है अमेरिका वहां अपने उतार सकता है, यानी एक तरीके से वहां अमेरिकी अड्डा सैनिकों का बन सकता है। जो नेपाल की विपक्षी पार्टियां हैं उनका आरोप यह है कि इस डील के पीछे भारत का हाथ है।
ये ये सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है, क्योंकि हम लोग इस विषय में नहीं जानते कि ऐसा है कि नहीं है। लेकिन वहाँ वो विवादित बिल जो है पास होने जा रहा है और उसके संबंध में जो है वहाँ विरोध वहाँ की विपक्षी पार्टियाँ कर रही हैं। अगर वो बिल वहाँ पास होता है और वहाँ अमरीकी अड्डा बनता है तो वो सीधे सीधे जो है उसका बुरा असर जो है चीन पे भी पड़ेगा और भारत पे भी पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि भारत पे नहीं पड़ेगा। आज हमको अच्छा लग रहा है अमेरिका जो अच्छा हो सकता है, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि इसी अमेरिका का सातवां बेड़ा जो था वो कराची पहुँच गया था भारत पर हमला करने के लिए। और अगर उस समय रूस ने मदद नहीं की होती तो हम जो थे बहुत मुसीबत में आ गए होते, भारत बहुत मुसीबत में आ गया होता।
जी।
तो अमेरिका वैसे भी जो है किसी के साथ उसके संबंध अच्छे नहीं होते। एक समय में चीन जो था वो अमेरिका का बहुत अच्छा मित्र हुआ करता था।
जी।
और आज जो है चीन के, चीन और अमेरिका का जो है वो ट्रेड वार शुरू है। सबसे पहली बात हमको ये समझनी पड़ेगी कि अमेरिका जो है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो कहते हैं कि उनके खून में व्यापार है। हो सकता है उनके खून में व्यापार हो, लेकिन अमेरिका जो है वो शुद्ध व्यापारी देश है। वो सिर्फ़ अपने ही आर्थिक हित देखता है और अपने आर्थिक हितों की रक्षा करने के लिए वो दूसरे देशों की अंदरूनी राजनीति में भी दखल देता है, वहाँ के सुरक्षा मसलों में भी दखल देता है, हत्याएँ करवाता है। सीआईए ने तमाम राष्ट्राध्यक्षों की हत्याएँ करवाई हैं, तमाम देशों के अंदर जो है उसने उठापटक करवाई हैं, अलकायदा से लेकर के तालिबान तक सब अमेरिका की देन है। जितने भी आज विश्व आतंकवाद में जो में जो सर्वे सर्वा बने हुए हैं और विश्व शांति के लिए खतरा है, वो सब अमेरिका की देन है। तो अमेरिका के साथ जो चीन का बढ़ता हुआ तनाव है, उसको भी इसको हमको देखना पड़ेगा। जिस तरीके से पिछले दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो है अपनी नजदीकियाँ दिखाने की कोशिश की, और मुझे लगता है कि उससे एक संदेश ये गया कि भारत जो है वो चीन के पाले, अमेरिका के पाले में जाकर के खड़ा हो रहा है, और इधर ये नेपाल के अंदर जो अमेरिकी फौजी हवाई अड्डा बनने की जो परिस्थितियाँ पैदा बनने वाली बात हुई, मुझे लगता है कि चीन उससे जो थोड़ा सतर्क हुआ और उसने जो है एक वो संदेश जो है वो देने की कोशिश की है कि आप अमेरिका के चक्कर में जाकर के दो देशों के संबंध जो पड़ोसी हैं उनके आप संबंध खराब मत कीजिए। और मुझे लगता है कि हमारे जो सीमा विवाद है चीन के साथ वो चूँकि हमारा पड़ोसी है तो हमको ही निपटाने हैं और उसमें कोई दूसरा पक्ष शामिल उसमें नहीं हो सकता, और अगर दूसरा पक्ष को हम शामिल करते हैं तो ये हमारी कमजोरी होगी, तो किसी दूसरे पक्ष से ये चीजें ठीक नहीं हो सकती। तो हमको जो भी बातें करनी है वो चीन के साथ करनी होगी, और ये युद्ध से भी इस मसले का हल नहीं होगा। जो लोग युद्ध युद्ध भी चिल्ला रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि युद्ध से इस मसले का कोई हल हो सकता है।
वो आपसी बातचीत से ही होगा, वो आपसी बातचीत
आपसी बातचीत से ही होगा, कूटनीतिक स्तर पे होगा। और इसमें मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री को स्वयं जो है आगे बढ़ के अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए, चूंकि राष्ट्र सर्वोपरि है, प्रधानमंत्री के लिए भी राष्ट्र सर्वोपरि है और देश की राजनीति के लिए और देश के राजनीतिक दलों के लिए भी राष्ट्र सर्वोपरि है, तो प्रधानमंत्री राष्ट्र के प्रति अपनी जिम्मेदारी का निर्वाह करें और चीन के साथ जो भी सीमा विवाद है और शी, शी जिनपिंग से उनके बहुत अच्छे व्यक्तिगत संबंध भी हैं, तो वो उनसे बात करें और आगे बढ़ करके कदम उठाएँ और चीन से कहें कि आपने जो हमारी भूमि पर कब्जा कर लिया है, हम युद्ध में नहीं जाना चाहते, लेकिन आप ईमानदारी के साथ जो है वो पीछे हट जाइए और दोनों देशों के बीच जो है वो संबंध खराब नहीं होने चाहिए।
बिल्कुल।
मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री अगर इस तरह की आप की पहल करते हैं तो इसके अच्छे परिणाम आ सकते हैं और प्रधानमंत्री को तमाम आ, मतलब जो एक तरीके से कहना चाहिए कि जो आ, अपना जो अहम है उससे बाहर निकल करके और जो एक घेरा उनके आसपास जो बना हुआ है उससे बाहर निकल करके खुले मन के साथ और राष्ट्र सर्वोपरि इस बात को ध्यान रखते हुए कि भारत का हित सर्वोपरि है, उसको ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है कि अंतर्राष्ट्रीय पहल करनी चाहिए, चीन से सीधी सीधी बात करनी चाहिए कि आपकी अमेरिका के साथ कुछ भी दिक्कत हो सकती है, आपकी पाकिस्तान के साथ दिक्कत हो सकती है, हमारे पाकिस्तान के साथ शत्रुवत संबंध है, आपने चीन ने वहां निवेश किया, आप उस उसको सहायता करते हैं, हमें उस पर आपत्ति जब नहीं होती है तो अगर हमारे अमेरिका से संबंध बन भी रहे हैं, कोई मान लीजिए आर्थिक संबंध हमारे बढ़ रहे हैं, तो उससे चीन को जो है परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ये संदेश अगर प्रधानमंत्री देते हैं और ये स्पष्ट करते हैं कि हमारा चूंकि हमारा पड़ोसी है तो हम पड़ोसी की हैसियत से हमेशा रहेंगे, हमारे संबंध हमेशा रहेंगे, सरकारें आती आती रहेंगी, अमेरिका के साथ संबंध बनते बिगड़ते रहेंगे।
जी।
कल तक आपके अमेरिका के साथ अच्छे संबंध थे चीन के, आज अगर हमारे अच्छे संबंध हो रहे हैं तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, जब आपके अच्छे संबंध थे तो हमें दिक्कत नहीं थी। तो इस तरीके की स्पष्ट बात प्रधानमंत्री करते हैं, जिस तरीके से और प्रधानमंत्री हमारे अब तक स्पष्ट बातें करते रहे हैं और खुले मन से बातें करते रहे हैं और देश को भरोसे में लेकर के बात करते रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि प्रधानमंत्री देश को भरोसे में नहीं लेते हैं। प्रधानमंत्री देश को भरोसे में ले, सारे विपक्ष को भरोसे में ले, सारे राजनीतिक दलों को भरोसे में ले और सारे राजनीतिक दलों को इसमें भरोसे में लेकर के चीन के साथ एक खुली पहल बात करें। और मुझे लगता है कि सीमा पर तनाव किसी भी तरीके से, वो चाहे किसी भी देश के साथ हो, चाहे वो चीन के साथ हो, पाकिस्तान के साथ हो, नेपाल के साथ हो, किसी भी देश के साथ हो, वो तनाव ना भारत के लिए अच्छा है और ना अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के लिए, ना विश्व शांति के लिए अच्छा है। तो मुझे लगता है प्रधानमंत्री जो है खुले मन से पहल करें।
बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन मोदी जी के इस आकस्मिक दौरे से बेशक चीन को कड़ा संदेश मिला है। सीमा पर तैनात सैनिक जो हैं वो भी प्रधानमंत्री के को अपने बीच पाकर उत्साहित महसूस कर रहे होंगे, लेकिन इसके बाद क्या होगा? क्या भारत वार्ता की कूटनीति छोड़कर आर पार करने के मूड में है? क्या हमारी मौजूदा परिस्थितियां इसकी इजाज़त देती हैं? क्या प्रधानमंत्री का इस तरह Leh पहुंचना कोई पॉलिटिकल स्टंट है या इसका कोई और अर्थ भी है? जो बातें मोदी जी ने Leh पहुंचकर की, क्या वे दिल्ली बैठकर वर्चुअली सैनिकों से नहीं कह सकते थे? सवाल यह भी है कि मोदी जी खुद Leh क्यों गए? क्यों रक्षा मंत्री अपने तय कार्यक्रम के बावजूद नहीं पहुंचे? क्या मोदी जी इंदिरा गांधी की तरह ही अपनी छवि को जो है वो बनाना चाहते हैं? क्योंकि इंदिरा गांधी भी उन्नीस सौ इकहत्तर में Leh गई थीं। कांग्रेस नेता मनीष तिवारी ने तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की तस्वीर आज शेयर की है ट्विटर पे, जिसमें इंदिरा गांधी Leh में सैनिकों को संबोधित करती हुई दिख रही हैं। इस फोटो में इस फोटो के साथ कांग्रेस नेता ने लिखा है कि जब इंदिरा गांधी Leh गई थी तो पाकिस्तान को दो भागों में बांट दिया था, देखते हैं वह, यानी कि ब्रैकेट में लिखा है मोदी, क्या करेंगे। तो अमलेंदु जी, क्या मोदी जी इंदिरा गांधी की राह पर चल रहे हैं, ये सवाल भी उठता है। फटाफट आपसे जवाब चाहूँगा।
नहीं देखिए, प्रधानमंत्री जो नकल बहुत से लोग ही करते हैं, जैसे चूड़ीदार पायजामा पहनते हैं पंडित नेहरू के तरीके का, कभी कभी गुलाब का फूल भी लगा लेते हैं। तो और इंदिरा गांधी की जो लौह महिला की जो छवि थी वो भी बार बार जो है वो छप्पन इंच का सीना दिखाने की कोशिश करते हैं। तो वो समस्या प्रधानमंत्री के सामने यही है, प्रधानमंत्री जो है वो स्वयं की अपनी जो असली असली व्यक्तित्व है उसको सामने नहीं लाते हैं और दूसरों की जो है वो नकल करना चाहते हैं।
नकल।
तो मुझे लगता है कि आप कि पंडित नेहरू जैसे आप दिखाई दें, या आप इंदिरा गांधी जैसे दिखाई दें, या आप राजीव गांधी जैसे दिखाई दें, या वीपी सिंह जैसे दिखाई दें, तो इन सब चीजों से देखिए ये ये चीजें आप प्रधानमंत्री समझना चाहिए और गंभीरता से समझना चाहिए कि 135 करोड़ लोगों के राष्ट्र के नेता हैं मोदी जी, और इस तरीके की जो है वो मतलब किसी फिल्म इंडस्ट्री में नहीं है, मॉडलिंग की दुनिया में नहीं है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री इस देश के नेता हैं, 135 करोड़ लोगों के नेता हैं, तो जो उनका स्वयं का व्यक्तित्व है उसको खुल के सामने रखें, कोई दिक्कत नहीं है। आपके अंदर कमजोरियां हो सकती हैं, हर व्यक्ति के अंदर कमजोरियां होती हैं, ऐसा नहीं है कि पंडित नेहरू के अंदर कोई कमजोरियां नहीं थी या इंदिरा जी के अंदर कोई कमजोरियां नहीं थी, लेकिन उन लोगों ने जो उनका अपना व्यक्तित्व था वो सामने रखा खुल करके।
इंसान है तो कमजोरियाँ हैं। बिल्कुल।
आप भी अपना व्यक्तित्व जो है वो सामने खोल के रखिए, आप किसी की नकल करने का प्रयास नहीं कीजिए। नकल करने में होता ही है कि आप अस, असलियत तो आप हो नहीं सकते, और आपका जो अस, अपना व्यक्तित्व है वो भी उसमें जो सामने नहीं आता। अब लोग जो है प्रधानमंत्री के इतने ज्यादा जो है वो चित्र जो है वो कोलाज बना करके शेयर कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, और तरह तरह के जो है कमेंट्स कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री के देखिए एक साल में जो है कितने जो है वो चेहरे बदले हैं, इस तरह के कमेंट कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री को इस तरीके की ना तो शोशेबाजी में पड़ना चाहिए, और ये ये भी ध्यान रखना चाहिए कि इस तरीके की चीजों से जनता के अंदर कोई गलत संदेश तो नहीं जा रहा है। मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री की इस तरह की चीजों से एक गलत संदेश जो है वो जनता में जाता है, और प्रधानमंत्री का जो स्वयं का व्यक्तित्व उसे रखें, खुल के सामने रखें, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे भी हैं वैसे हैं, इस देश ने चुना है, हमारे प्रधानमंत्री है, क्या दिक्कत है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल बिल, बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो लेकिन उधर सीमा पर तैनात जवानों की हौसला अफजाई के लिए खुद दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर पहुंचना और उनके बीच भाषण देना, ये देख सुन करके देश को, जो देश है उसको ज़रूर अच्छा लगा होगा। लेकिन आखिर क्या मजबूरी थी कि मोदी जी ने चीन का एक बार भी नाम नहीं लिया? क्या इससे जवानों और खासकर उन 20 जवानों के परिजनों को तकलीफ नहीं हुई होगी? तो जो चीन की क्रूरता की वजह से काल के गाल में समा गए, ज़रा सोचिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अमलेंदु जी, आपने चर्चा के लिए वक्त निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों, साथियों, शुभचिंतकों, आपने बहुत ही ध्यान से हमें सुना, इसके लिए आप सभी को भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और देखते रहिए DB LIVE. नमस्कार।